आज आपको शिव पुराण के अनुसार बतलाएंगे कि रुद्राक्ष की क्या महत्वता है, रुद्राक्ष हमको क्यों धारण करना चाहिए, रुद्राक्ष के कितने वेद होते हैं और कौन सा रुद्राक्ष सर्वश्रेष्ठ होता है, उत्तम होता है। तो आप रुद्राक्ष की महिमा को सुने। सूत जी ने कहा कि अब बहुत से पापों को नाश करने के लिए, सुख समृद्धि के लिए, धन धान्य के लिए रुद्राक्ष की महिमा भगवान शंकर जी ने मां पार्वती जी को सुनाई। भगवान शंकर जी कहते हैं कि हे देवी, मैं अपना मोह, काम, लोभ, क्रोध सब कुछ त्याग कर भक्ति में लीन था और कई वर्षों तक मैंने अपनी समाधि जो है वो धारण की थी। तो बहुत वर्षों के बाद मेरा मन क्षुब्ध हो गया, तो मैंने कुछ लीला देखने के लिए अपने नेत्र खोले, तो उन नेत्रों से कुछ पानी की बूंद, अश्रु की बूंदें निकली और जहां जहां वो बूंदें गिरी वहां पे रुद्राक्ष के पेड़ उत्पन्न हो गए। इसमें गोंड देश में, अयोध्या में, मथुरा में, लंका में और काशी में भी रुद्राक्ष के कुछ बीज उत्पन्न हुए। तो रुद्राक्ष भगवान शंकर जी ने खुद शिव पुराण में यह कहा हुआ है कि रुद्राक्ष को आप मेरा ही स्वरूप समझें। जिस मनुष्य के मस्तक पे त्रिपुंड, गले में रुद्राक्ष की माला और मुंह में मृत्युंजय का जाप चल रहा हो, उसके दर्शन करने मात्र से ही आपको मेरे दर्शन हो जाएंगे। ये भगवान शंकर जी शिव पुराण में कह रहे हैं। और रुद्राक्ष जिस मनुष्य के गले में होगा, बाजू में होगा, हाथ में होगा, वह सभी पापों से मुक्त होगा और वह मनुष्य मेरा अनन्य भक्त होगा।
बहुत सी स्त्रियों के मन में यह आता है, वह हमसे पूछते हैं कि क्या हमको रुद्राक्ष धारण करना चाहिए? तो शिव पुराण में लिखा हुआ है कि हर एक मनुष्य को ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, हर एक वर्ण को भगवान ने अलग अलग रंग में रुद्राक्ष धारण करने की महत्वता बतलाई है और स्त्रियों को भी अवश्य रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। इसका वर्णन शिव पुराण में आता है। जैसे श्वेत रुद्राक्ष ब्राह्मण को धारण करना चाहिए, रक्त रुद्राक्ष क्षत्रिय को, पीत वैश्य को और कृष्ण वर्ण वाला शूद्र को धारण करना चाहिए, यह शिव पुराण में वर्णित है। और रुद्राक्ष के कितने वेद होते हैं, बहुत से भक्तों के मन में यह विडंबना रहती है। जैसे आप कहते हैं कि कितने मुख के रुद्राक्ष होते हैं, तो शिव पुराण में साक्षात लिखा है कि एक मुख से लेके चौदह मुख तक ही रुद्राक्ष का वर्णन है। उसमें अल अलग अलग वेद के अलग अलग मुख के रुद्राक्ष जो हैं उनकी अलग अलग महिमा है। जैसे एक मुखी रुद्राक्ष जो है वो साक्षात शिव स्वरूप है, परंतु उसका मिलना थोड़ा मुश्किल है। और जो भी आप रुद्राक्ष धारण करें, उसको पहने, तो सबसे पहले उसका पूजन करें, उसको पंचामृत से स्नान करवाकर फिर जल से उसका अभिषेक करें, उसको गंध भस्म इत्यादि का तिलक करके धूप दीप दिखाकर भगवान को स्पर्श करके उसको सोमवार के दिन आप अपने गले में या बाजू में जहां आपको ठीक लगे आप उसको धारण कर सकते हैं। रुद्राक्ष की महिमा शिव पुराण में बहुत बतलाई गई है। जिसके गले में रुद्राक्ष की माला होती है उसको भूत, पिशाच, डाकनी, शाकनी, इन चीजों का कोई भय नहीं रहता। बहुत सारे लोग, बहुत सारे मनुष्य इन चीजों से भयभीत रहते हैं, डर में रहते हैं, तो आप रुद्राक्ष की माला अवश्य धारण करें, तो आपके सारे कष्ट, दुख, दरिद्रता भगवान शंकर जी दूर करेंगे। और शिव पुराण में यह भी लिखा है कि जिसके गले में रुद्राक्ष की माला होती है या रुद्राक्ष धारण किया होता है, उसके पास कभी लक्ष्मी का अभाव नहीं रहता। सदैव लक्ष्मी उसके पास रहती है, वह धन धान्य से परिपूर्ण होता है। तो इसलिए आप सभी रुद्राक्ष धारण करें। और इसके नियम क्या है, शिव पुराण में यह भी लिखा हुआ है, जैसे कि मदिरा, मांस, प्याज, लहसुन, इन चीजों का आप परहेज करें। अगर आप कहीं सूतक, किसी की आपके रिश्तेदारी में अगर मृत्यु हो गई है, जहां घर में कोई संतान की उत्पत्ति हुई है, तो आप इसको उतार कर रख दें। जब आप कुछ दिनों बाद आपकी शुद्धता हो जाए तो फिर इसको गंगा जल से स्नान करके आप फिर धारण कर सकते हैं। तो इन नियमों का भी पालन आपको करना बहुत जरूरी है। तो आप सभी अवश्य रुद्राक्ष धारण करें और भगवान शंकर की पूजा करें। श्रावण मास चल रहा है, आप नित्य प्रति भगवान के ऊपर अभिषेक करें, भगवान की अर्चना करें, भगवान को बिल्व पत्र इत्यादि आप जो भी सामग्री आपके पास है आप वो चढ़ाएं, तो भगवान देवाधिदेव आपके ऊपर अति प्रसन्न होंगे और आपको मन चाहा वरदान देंगे।